हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एकदम करारी सी टेस्टी सी नाश्ते की रेसिपी। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो एक बाउल ले लेंगे और इसमें आधी गाजर डाल देंगे। तो बारीक चॉप कर लिया था हमने गाजर को, तो इसे डाल देंगे। उसके बाद आधा प्याज डाल देंगे बारीक चॉप किया हुआ, और शिमला मिर्च को भी एकदम बारीक कट कर लिया था तो उसे भी डाल देंगे। तो सब्जियाँ आपके पास जो भी हों उसी से आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। दो हरी मिर्ची डाल देंगे और उसके बाद इसमें डाल देंगे एक आलू ग्रेट करके। तो बारीक वाले ग्रेटर से हमने आलू को ग्रेट कर लिया था। और उसके बाद ये सब्जियों में हम डाल देंगे आधी चम्मच नमक। तो नमक आप स्वाद के अनुसार ही डालिएगा। तो हमने आधी चम्मच नमक डाला है और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें जितना भी पानी सब्जियाँ छोड़ेंगी तो वो हम रेस्ट पे रख लेंगे इसको पाँच मिनट के लिए और आगे की तैयारी कर लेंगे। तो एक बाउल लिया है हमने और आधा कप हम पोहा डाल देंगे इसमें। कोई सा भी पोहा हो, मोटा हो बारीक हो, आप किसी भी पोहे से इस नाश्ते को बना सकते हैं। उसके बाद पानी डाल लेंगे इसमें और अच्छे से दो तीन साफ पानी से इसे धो लेंगे ऐसे रगड़ते हुए। तो ऐसे ही करके और इसे पानी को निकाल लेंगे और अच्छे से धो दिया हमने दो तीन पानी से, तो इसे भिगोना नहीं है। अब हम सब्जियां ले लेंगे। तो सब्जियों को भी पाँच मिनट हो गए हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, इस पोहे को इसमें डाल देंगे। तो ऐसे करके बिल्कुल भी पानी नहीं रखा हुआ है हमने इसमें। और उसके बाद इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा और थोड़ा सा अजवाइन डाल देंगे। तो आधी चम्मच से कम ही हम सारी चीज़ें डाल रहे हैं। थोड़ा सा हम इसमें काली मिर्ची का पाउडर डाल लेंगे। आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची, कुटी हुई लाल मिर्ची डाल रहे हैं। आप चाहें तो पाउडर भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हम इसमें ये अमचूर पाउडर है तो ये डाल देंगे। अगर आपके पास नींबू का रस हो तो वो भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हम गरम मसाला डाल लेंगे और आधी चम्मच हम डाल लेंगे सफ़ेद वाले जो तिल होते हैं, तो पसंद हो तो डालिएगा, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा। थोड़ा सा हर, हरे धनिया की पत्तियां डाल देंगे और उसके बाद इसे बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे करके ताकि ये सब्जियों में अच्छे से पोहा भी मिक्स हो जाए और थोड़ा सा बढ़िया सा इसे दबाते हुए ऐसे कर लेंगे तो पोहा भी एकदम मैश हो जाएगा इसके साथ, सब्जियों के साथ। तो ऐसे ही करके और इसे बढ़िया सा मिक्स कर लेते हैं। तो एकदम फटाफट बन जाता है ये नाश्ता। कभी भी कुछ हल्की फुल्की भूख हो या कुछ बाहर से खाने का मन करे तो आप इसे दस मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। तो उसके बाद अच्छे से हमने इसे मिक्स कर दिया है।
तो अब हम दो चम्मच इसमें बेसन डाल लेंगे इसकी बाइंडिंग के लिए। तो बेसन ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो बेसन की वो आती है। तो इसलिए हम थोड़ा कम ही बेसन डाल के बस हल्की सी बाइंडिंग हो जाए इतना ही बेसन डालेंगे। और इसको बढ़िया सा मिक्स करते हुए और डो की तरह बना लेंगे। तो ऐसे ही करके तो उसके बाद हम क्या करेंगे, हल्का सा ये वैसा लग रहा है, थोड़ा सा पानी की कम कम हो रहा है पानी, क्योंकि इसमें पोहा भी था तो पोहे को हमने भिगोया नहीं था, तो इसलिए थोड़ा सूखा सा लग रहा है। तो इसमें हल्का सा दो चम्मच पानी डाल के और मिक्स कर लेंगे। तो ये आप देखिए बढ़िया सा डो बन के तैयार हो गया है। उसके बाद हम हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और जितना हम रोटी के लिए लोई निकालते हैं उतना ही निकाल लेंगे और इसको अच्छे से ऐसे कर लेंगे। उसके बाद गोल कर लेंगे। तो जो भी शेप आपको पसंद हो वैसे आप बना सकते हैं। तो हम ऐसे ही टिक्की की तरह ही इसे बना रहे हैं। हल्का सा इसे दबाते हुए और थोड़ा पतला ही रखेंगे, ज़्यादा मोटे नहीं रखेंगे। तो इसको किनारियों से अच्छे से सेट करके तो ये आप देखिए सारी ऐसे ही बना लेंगे। तो सारी बना के हमने तैयार कर दिए। तो चलते हैं गैस की तरफ। तो इधर हमने दो बड़े चम्मच तेल गरम करने रख दिया था। तो एक एक करके डाल लेते हैं जितनी भी आएंगी एक बार में। और गैस को मीडियम पे रखेंगे, ज़्यादा कम भी नहीं करेंगे और तेज़ भी नहीं करेंगे। और इसको थोड़ी देर बनने देंगे, उसके बाद ही हम इसको पलटेंगे। तो इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा हमने चम्मच से गरम तेल डाल दिया था। उसके बाद सबको पलट लेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा हल्का-हल्का कलर इसमें आने लग गया है। तो ऐसे ही करके थोड़ी-थोड़ी देर बाद पलटते रहेंगे और एकदम करारा होने तक इसे सेक लेंगे। तो ये आप देखिए दूसरी साइड से भी अच्छा सा कलर आ गया है। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये आप देखिए कितनी करारी सी बन गई हैं। तो फिर से एक बार और हम पलट लेते हैं इसको। तो एकदम बढ़िया सा ये अंदर तक सिक जाती हैं क्योंकि इसमें पोहा भी है तो एकदम भी कच्ची नहीं रहेंगी ये अंदर से। तो ये आप देख सकते हैं बढ़िया सा सिक के एकदम तैयार हो गई हैं। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो थोड़ा सा साइड में रोक लेंगे और ऐसे ही करके सबको निकाल लेंगे।
तो ये आप देखिए पूरा नाश्ता बनके हमारा तैयार हो गया है। तो अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा और आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं तो वो ज़रूर बताइएगा। इसे सॉस, चटनी, अगर आप चाय पीते हैं, शाम के टाइम खा रहे हैं तो चाय के साथ खाइएगा, बहुत ही tasty लगता है। तो एक बार ट्राई कीजिएगा। Thank you.